Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे Class4 की Hindi बुक रिमझिम Chapter 11 padhakku ki soojh। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो आपका चैप्टर है padhakku ki soojh। इस कविता को लिखा है रामधारी सिंह दिनकर ने। तो बहुत ही अच्छी कविता है, आप इसे ध्यान से सुनिए। padhakku ki soojh। एक पढ़क्कू बड़े तेज थे, तर्कशास्त्र पढ़ते थे, जहाँ न कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे। एक रोज वे पड़े फिक्र में, समझ नहीं कुछ पाए, बैल घूमता है कोल्हू में, कैसे बिना चलाए। कई दिनों तक रहे सोचते, मालिक बड़ा गजब है, सिखा बैल को रखा इसने निश्चय कोई ढब है। तो देखिए इस कविता में, इस जो लाइन में जो कवि बोलते हैं, ठीक है, तो पहले देखिए एक पढ़क्कू बड़े तेज थे, पढ़क्कू व्यक्ति तर्कशास्त्र पढ़ते थे, ठीक है। पढ़क्कू का मतलब होता है पढ़ने लिखने वाला, जो पढ़ता लिखता है उसे हम पढ़क्कू कहते हैं। पढ़क्कू व्यक्ति तर्कशास्त्र पढ़ते थे और तर्कशास्त्र का मतलब होता है एक तरह का, ये जो होता है ना, एक तरह का विषय जिसमें तर्क विद्या सिखाई जाती है। पढ़ने में वे बहुत तेज थे, जहाँ कोई भी बात नहीं होती थी वहाँ भी नई बात गढ़ लेते थे। गढ़ना मीन्स होता है बनाते थे। एक दिन की बात है, बेचारे पढ़क्कू चिंता में पड़ गए। सोचने लगे कि आखिर कोल्हू में बैल किसी के चलाए कैसे घूमता रहता है। कई दिनों तक वे इसी विषय पर सोचते रहे। उन्हें लगा कि मालिक ने ज़रूर अपने बैल को कोई तरकीब सिखा दिया, ठीक है, कोई तरकीब सिखा दिया होगा। तो देखिए ढब मीन्स होता है तरकीब या तरीका, ठीक है। तो इस तरह से इसमें जो है ना व्याख्या इस तरह से उन्होंने किया है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आखिर एक रोज़ मालिक से पूछा उसने ऐसे, अजी बिना देखे लेते तुम जान भेद यह कैसे? कोल्हू का यह बैल तुम्हारा चलता या अड़ता है, रहता है घूमता, खड़ा हो या पागुर करता है। मालिक ने यह कहा, अजी इसमें क्या बात बड़ी है, नहीं देखते क्या गर्दन में घंटी एक पड़ी है। तो देखिए अब इस लाइन में जो कवि कह रहे हैं पढ़क्कू से नहीं रहा गया, इस लाइन में जो कह रहे हैं कवि कि पढ़क्कू से नहीं रहा गया। एक दिन वे बैल के मालिक के पास पहुंच ही गए। पूछने लगे, आखिर यह तुम कैसे जान जाते हो कि कोल्हू में लगा तुम्हारा बैल चल रहा है या रुका है। ठीक है, अड़ना मीन्स होता है रुकना।
और भेद मीन्स होता है रहस्य, ठीक है। घूम रहा है या खड़ा है या फिर जुगाली कर रहा है, तो पागुर मीन्स होता है जुगाली करना। मालिक ने जवाब दिया, अरे भाई कौन सी बड़ी बात है, क्या तुम देखते नहीं हो कि बैल की गर्दन में घंटी बंधी है? बस इसी से मैं समझ जाता हूँ कि बैल चल रहा है या रुका है, ठीक है। देखिए उसके बाद फिर बोल रहे हैं इस लाइन में, देखिए, जब तक यह बस्ती रहती है मैं ना फिक्र करता हूँ, हाँ जब बस्ती नहीं दौड़कर तनिक पूछ धरता हूँ, ठीक है। कहा पढ़क्कू ने, कहा पढ़क्कू ने सुनकर तुम रहे सदा के कोड़े, बेवकूफ़ मंतिक की बातें समझ सकोगे थोड़े। अगर किसी दिन बैल तुम्हारा सोच समझ अड़ जाए, चले नहीं बस खड़ा खड़ा गर्दन को खूब हिलाए, ठीक है। अब देखिए इस लाइन में जो कवि बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं। पढ़क्कू का यह बात समझ में नहीं आ रही थी कि कोल्हू में लगा बैल बिना किसी के चलाए घूमता कैसे है। वह बैल के मालिक से पूछ बैठता है। इस विषय में बैल का मालिक उसे बताता है कि बैल के गले में घंटी बंधी है, यह जब तक बजती रहती है तब तक उसे कोई चिंता नहीं होती, लेकिन जब घंटी से आवाज़ आनी बंद हो जाती है इसका मतलब है कि बैल रुक गया है। फिर वह उसकी पूंछ ऐंठ देता है और बैल चल पड़ता है। पढ़क्कू इस पर मालिक से कहता है कि तुम तो बिल्कुल बेवकूफ़ जैसी बातें कर रहे हो, तुम भला तर्कशास्त्र की बातें कैसे समझ पाओगे? कभी किसी दिन ऐसा भी हो सकता है कि बैल एक ही जगह पर खड़ा खड़ा गर्दन हिलाता रह जाए, ठीक है। तो इसमें यही कह रहे हैं। तो फिक्र मीन्स होता है चिंता, ठीक है, फिक्र मीन्स होता है चिंता। इसके बाद तनिक मीन्स थोड़ा, अधरता हो मीन्स पकड़ता हो, कोड़े मीन्स होता है मूर्ख, मंतिक मीन्स तर्कशास्त्र, अड़ जाए मीन्स रुक जाए, ठीक है। तो इस तरह से इस लाइन में कहा गया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला लाइन है कि घंटी टुनटुन खूब बजेगी, तुम ना पास आओगे, मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे। मालिक थोड़ा हंसा और बोला कि पढ़क्कू जाओ, सीखा है यह ज्ञान जहाँ पर वहीं इसे फैलाओ। यहाँ सभी कुछ ठीक ठीक है, यह केवल माया है, बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या बोल रहे हैं कवि? कि मालिक ने पढ़क्कू से कहा, बैल के गले में बंधी घंटी जब तक बजती रहेगी तब तक मुझे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका मतलब है कि बैल चल रहा है। इस पर पढ़क्कू ने कहा, पढ़क्कू ने कहा, कभी किसी दिन ऐसा भी तो हो सकता है कि तुम्हारा बैल खड़ा खड़ा ही गर्दन हिलाता रह जाए। तुम समझोगे कि बैल चल रहा है, लेकिन शाम तक एक भी बूंद तेल नहीं निकल पाएगा। मालिक हंसकर पढ़क्कू से बोला, जहाँ से तुमने यह ज्ञान सीखा है वहीं जाकर उसे फैलाओ। यहाँ पर सब कुछ ठीक ठाक है। तुम्हारी बातें भ्रम फैलाने वाली है। अभी तक मेरा बैल तुम्हारा तर्कशास्त्र नहीं पढ़ पाया है। यह बिल्कुल सीधा साधा है। ठीक है, अब इसमें देखिए इसका जो शब्दार्थ है सांझ, जो कठिन शब्द है, सांझ मीन्स होता है शाम या संध्या, मंथिक मीन्स तर्कशास्त्र। ठीक है, तो ये आपका चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है इसे। तो चलिए अब इसका प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। देखिए कविता में कहानी, ठीक है, padhakku ki soojh कविता में एक कहानी कही गई है। इस कहानी को तुम अपने शब्दों में लिखो। ठीक है, तो देखिए इसमें आप कहानी लिख सकते हैं कि एक पढ़ाकू व्यक्ति था, वह तर्कशास्त्र पढ़ता था, तेज़ बहुत था, जहाँ कोई भी बात ना होती वहाँ भी नई बात गढ़ लेता था। एक दिन की बात है, वह चिंता में पड़ गया कि कोल्हू में बैल बिना चलाए कैसे घूमता है। उसके लिए यह बहुत गंभीर विषय बन गया। वह सोचने लगा कि मालिक ने अवश्य ही उसे कोई तरकीब सिखा दी होगी। आखिरकार उसने मालिक से पूछ ही लिया कि बिना देखे तुम कैसे समझ लेते हो कि तुम्हारे कोल्हू का बैल घूम रहा है या खड़ा हुआ है। मालिक ने जवाब दिया, क्या तुम बैल के गले में बंधी घंटी नहीं देख रहे हो? जब तक यह घंटी बजती रहती है तब तक मुझे कोई चिंता नहीं रहती, लेकिन जैसे ही घंटी से आवाज़ आनी बंद हो जाती है मैं दौड़कर उसकी पूंछ पकड़कर ऐंठ देता हूँ। इस पर पढ़क्कू ने कहा, तुम तो बिल्कुल बेवकूफ़ जैसी बातें कर रहे हो। ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी दिन तुम्हारा बैल खड़ा खड़ा ही गर्दन हिलाता रह जाए। तुम समझोगे कि बैल चल रहा है, लेकिन शाम तक एक भी बूंद तेल भी नहीं निकल पाएगा। मालिक हंसकर पढ़क्कू से बोला, जहाँ से तुमने यह ज्ञान सीखा है वहीं जाकर उसे फैलाओ। जहाँ यहाँ पर सब कुछ सही है, क्योंकि मेरा बैल अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ पाया है। बस आपको यही लिख देना है।
उसके बाद देखिए फिर है क्वेश्चन कि कवि की कविताएँ। तीसरी कक्षा में तुमने रामधारी सिंह दिनकर की कविता मिर्च का मज़ा पढ़ी थी। अब तुमने उन्हीं की कविता, अब तुमने उन्हीं की कविता padhakku ki soojh पढ़ी, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें जो है नीचे कि दोनों में से कौन सी कविता पढ़कर तुम्हें ज़्यादा मज़ा आया, चाहो तो तीसरी की किताब फिर से देख सकते हो। तो दोनों में आपको कौन सा कविता आपको अच्छा लगा, कौन सा पढ़ के, तो देखिए आप क्या लिखेंगे, आपको कौन सा अच्छा लगा, तो आप अपने मन से इसे लिखिए, ठीक है। इसके बाद है कि तुम्हें काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा या पढ़क्कू, कोई या कोई भी अच्छा नहीं लगा। अब इसमें भी आपने दोनों पढ़ा, ठीक है, तो आपको कौन सा अच्छा लगा, काबुली वाला या पढ़क्कू। उसके बाद है अपने साथियों के साथ मिलकर एक एक कविता ढूंढो, कविताएँ इकट्ठा करके कविता की एक किताब बनाओ। तो अपने साथियों के साथ कविता ढूंढना है आपको, बहुत सारा इकट्ठा करना है और एक किताब बनाना है। तो ये सब काम आप खुद कीजिएगा। उसके बाद है मेहनत के मुहावरे। कोल्हू का बैल ऐसे व्यक्ति को कहते हैं जो कड़ी मेहनत करता है या जिससे कड़ी मेहनत करवाई जाती है। मेहनत और कोशिश से जुड़े कुछ और मुहावरे नीचे लिखे हैं, इनका वाक्यों में इस्तेमाल करो, ठीक है, वाक्यों में इस्तेमाल करना है। तो देखिए दिन रात एक करना, दिन रात एक करना का क्या हो जाएगा, ये एक मुहावरा है। तो देखिए वार्षिक परीक्षा में अव्वल अंक पाने के लिए सोनिया ने दिन रात एक कर दिए, ठीक है, यानी कि दिन रात एक करना यानी कि बहुत अच्छे से मेहनत करना, ठीक है, जोर शोर से मेहनत करना। इसके बाद है पसीना बहाना, कुछ भी आप वाक्य बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है पसीना बहाना, तो पसीना बहाना का कि हमारे किसान खेतों में पसीना बहाकर फसल उगाते हैं, तो ये भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद एड़ी चोटी का जोड़ लगाना, एड़ी चोटी का जोड़ लगाना का कि सफलता उन्हें ही मिलती है जो एड़ी चोटी का जोड़ लगाते हैं। इसका मतलब है उन्हें ही सफलता मिलती है जो जोर शोर से मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, ठीक है। तो यही होता है एड़ी चोटी का जोड़ लगाना। तो इस तरह से आप लिखेंगे। अब है पढ़क्कू। देखिए पढ़क्कू का नाम पढ़क्कू क्यों पड़ा होगा, तो आप सोचिए कि पढ़क्कू का नाम पढ़क्कू क्यों पड़ा होगा, क्योंकि वह दिन रात पढ़ता रहता होगा इसलिए पड़ा होगा। तुम कौन सा काम खूब मन से करना चाहते हो उसके आधार पर अपने लिए भी पढ़क्कू जैसा कोई शब्द सोचो, ठीक है। तो क्या काम करना चाहते हैं आप खूब मन लगा के, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं कि मैं मन लगा के साइकिल चलाता हूँ, या मैं मन लगा के जो है प्लांटिंग पौधों में पानी डालता हूँ, या मैं मन लगा के पेंटिंग करता हूँ, कुछ भी आप लिख सकते हैं। या फिर मैं मन लगा के गप्पे मारना चाहता हूँ, तो इसको आपको लिखना है। तो इस आधार पे आप कर सकते हैं।
उसके बाद है अपना तरीका। हाँ जब बस्ती, हाँ जब बस्ती नहीं, दौड़कर तनिक पूंछ धरता हूँ। पूंछ धरता हूँ का मतलब है पूंछ पकड़ लेता हूँ। नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। तो देखिए अपने शब्दों में लिखना है। मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे। ठीक है, तो इसमें देखिए क्या हो जाएगा, पूंछ भर भी, देखिए मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे। तो देखिए इसमें इसमें क्या आप लिखेंगे कि मगर शाम तक, मगर शाम तक तुम एक भी बूंद तेल नहीं पा सकोगे। उसके बाद है कि बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है। तो हमारा बैल अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ा है। सिखा बैल को रखा इसने निश्चय कोई ढब है। तो इसने बैल को निश्चय ही कोई तरकीब सुझा रखी है। जहाँ ना कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे। तो इसका लिखेंगे कि जहाँ कोई भी बात नहीं होती थी वहाँ भी नई बात बना लेते थे। ठीक है, तो इस तरह से लिखेंगे। उसके बाद है गढ़ना। पढ़क्कू नई नई बातें गढ़ते थे। बताओ ये लोग क्या गढ़ते हैं, क्या गढ़ते हैं? जैसे वो नई नई बात गढ़ता था तो ये लोग क्या गढ़ते हैं? जैसे कि है सुनार, सुनार वो क्या गढ़ता है? जेवर बनाता है। ठीक है, लुहार तो लुहार लोहे की चीज़ें बनाता है। ठठेरा तो पीतल कांसे का चीज़ बनाता है, जो बर्तन होता है ये सब बहुत सारी चीज़ें बनाता है। कवि तो कविताएँ लिखता है। कुम्हार, कुम्हार मिट्टी के बर्तन बनाता है। लेखक तो वो कहानियाँ लिखता है, लिख लेख लिखता है। ठीक है, तो इस तरह से लिखेंगे आप। ठीक है, उसके बाद देखिए अर्थ खोजो। नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ अक्षर जाल में खोजो। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ढब है, भेद, गजब, मंतिक, छल। अब ये सब आपको इसमें खोजना है। ठीक है, तो देखिए कहाँ कहाँ है सब, आप इसमें सर्कल कीजिए। जैसे कि तर्कशास्त्र है तो तर्कशास्त्र आप इसमें देखिए तर्कशास्त्र, ठीक है, ये हो गया आपका। उसके बाद फिर देखिए फिर आपका यहाँ पे धोखा, उसके बाद यहाँ पे है राज, ये हो गया। उसके बाद तरीका, इसके बाद देखिए कमाल, ठीक है। तो ये सारे को आपको इसी तरह से लिखना है। और जो है अर्थ जाल, यानी कि यहाँ पर जो है ना आपको इसके अर्थ आपको निकालना है, यानी कि सबका लिखना है। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे channel N C R T the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको कहीं भी प्रॉब्लम हो रही हो समझने में तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.